हेलो एवरीवन तो आज का हमारा टॉपिक है cartilage ये लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का स्केलेटन चैप्टर का। तो सबसे पहले इसमें सिनोनिम्स की बात करी गई है कि कौन कौन से टर्म्स हम इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसे बोन्स के लिए हम ओस्टियोन और एक हम यूज़ कर सकते थे ओस। तो उसी तरीके से कॉन्ड्रोस और ग्रिस्टल ये दोनों टर्म्स cartilage के लिए यूज़ हो सकती हैं। इन्होंने टर्म्स कंपेयर करके बताया, जैसे कॉन्ड्रिफिकेशन है तो ये हमें कॉन्ड्रिफिकेशन से समझ आ जाना चाहिए कि cartilage के साथ बात करी गई है। कॉन्ड्रोडायस्ट्रॉफी और सिनकॉन्ड्रोसिस तो ये सारे टर्म्स में हमें कॉन्ड्रो वर्ड से ये पता चल रहा है कि cartilage के साथ बात कर रहे हैं। उसके बाद डेफिनेशन आ जाती है cartilage एक कनेक्टिव टिश्यू है, हमने ये पहले पढ़ लिया, बोन भी एक कनेक्टिव टिश्यू है। तो यहाँ पे जो कनेक्टिव कनेक्टिव टिश्यू होने की वजह से ये किस, किन सेल से बना है? कॉन्ड्रोसाइट से बना है और फाइबर से बना है। फाइबर दोनों तरीके के फाइबर्स इसमें प्रेजेंट है, वाइट फाइबर भी प्रेजेंट है और येलो फाइबर भी प्रेजेंट है। तो कोलेजन और कोलेजन वाइट फाइबर है तो और इलास्टिक जो येलो फाइबर दोनों यहाँ पे प्रेजेंट है। ये थोड़ा फिल्म होता है, मीन्स जैसे बोन हार्ड होती है उतना हार्ड नहीं होता, होता ये भी हार्ड है but as compare to bone उतना हार्ड नहीं है। तो ये जेल लाइक मैट्रिक्स से बना होता है, वो जेल लाइक मैट्रिक्स में हमारे पास म्यूको पॉलीसैकेराइड्स प्रेजेंट होते हैं और इसमें जो इलास्टिसिटी है बोन के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। उसके बाद जनरल फीचर्स में आ जाता है कि cartilage में कोई ब्लड सप्लाई नहीं हो, होती, मीन्स ब्लड वेसल्स और लिम्फेटिक्स नहीं होते, बल्कि जो बोन होती है उसमें ब्लड वेसल्स और लिम्फेटिक्स दोनों की बात करी जाती है। इसी वजह से अब लिम्फ ब्लड वेसल्स नहीं होंगे तो ब्लड वेसल्स के थ्रू ही इसको क्या है, बोन को न्यूट्रिशंस मिलते थे। अब इसमें अगर ब्लड वेसल्स नहीं है तो मीन्स इसको न्यूट्रिशन कैसे मिलता होगा, तो इसको न्यूट्रिशन जो डिफ्यूजन प्रोसेस के थ्रू मिलता है। और इसमें नर्व सप्लाई भी नहीं है, इसी वजह से यहाँ पे सेंसेशन नहीं महसूस होती, बल्कि बोन्स में नर्व सप्लाई भी बहुत अच्छी होती है। उसके बाद आ जाता है कि यहाँ पे जो cartilage का सबसे आउटर जो लेयर होती है फाइब्रस मेम्ब्रेन, उसको हम पेरिकॉन्ड्रियम बोलते हैं। बल्कि अगर आप बात कर लो बोन में तो उसकी सबसे आउटर लेयर को हम पेरियोस्टियम बोलते हैं, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर फंक्शन सब कुछ उस पेरियोस्टियम लेयर से सिमिलर होता है। यहाँ पे जो आर्टिकुलर cartilage होता है उसमें पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होता, ठीक है। ये मतलब जहाँ पे आर्टिकुलेशन होती है, ज़्यादातर जो आर्टिकुलेशन के लिए cartilage यूज़ किया जाता है वो हाइलिन cartilage होता है। तो हाइलिन cartilage में आपको पेरिकॉन्ड्रियम नहीं मिलेगा। और अगर यहाँ पे इंजरी हो जाए इसी की वजह से, क्योंकि यहाँ पे पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होता है, इंजरी होने के बाद वो रिकवरी की इतनी जल्दी नहीं हो पाती, ठीक है।
उसके बाद आ जाता है जब cartilage कैल्सिफाइज है, मीन्स कैल्शियम प्रेजेंट है, तो जो कॉन्ड्रोसाइट्स होते हैं वो सारे मर जाते हैं और वो बाद में बोन लाइक टिश्यू से रिप्लेस हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंपैरिजन आ जाता है, बोन हार्ड होती है, हमने ये भी पढ़ लिया है कि cartilage के कंपैरिजन में बोन जो है वो हार्ड होती है। उसके बाद ये इनफ्लेक्सिबल मटीरियल यानी कि ओसीन से बनी होती है, इसमें ओसीन मटीरियल होता है और इसमें कौन सा आ जाता है, कॉन्ड्रीटन जो फ्लेक्सिबल मटीरियल होता है, ठीक है। उसके बाद इसमें मैट्रिक्स में कैल्शियम सॉल्ट आ जाता है, इसमें कैल्शियम सॉल्ट नहीं होता, इसमें नर्व सप्लाई बहुत ज़्यादा होती है, इसमें होती नहीं है। उसके बाद इसमें वेस्ट ब्लड वेसल्स होते हैं, इसमें नहीं होते। बोन मैरो प्रेजेंट होती है, क्योंकि देखो बोन मैरो कहाँ पे है, मेडुलरी कैविटी में, तो ऐसे इसमें तो कोई पार्टीशन है ही नहीं, तो इसी वजह से यहाँ पे बोन मैरो नहीं होएगी। इसमें जो ग्रोथ है वो सिर्फ एपोजिशन से ही होएगी, बट यहाँ पे ग्रोथ एपोजिशनल और इंटरस्टिशियल दोनों होएगी। एपोजिशनल में आ जाता है कि मटेरियल, जैसे हमने बोन में पढ़ा था कि मटेरियल सरफेस पे डिपॉजिट होता था, तो उससे क्या है हमारे पास ग्रोथ होती थी। यहाँ पे सरफेस पे भी डिपोजिशन होएगी, उससे भी होएगा, और इंटेस्टिनल यानी कि बीच में डिपोजिशन से भी होएगा। उसके बाद आ जाता है हमारे पास cartilage के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स। तो हाइलिन cartilage, फाइब्रो cartilage और इलास्टिक cartilage. हाइलिन cartilage की अगर बात करें कि यहाँ ये जो आर्टिकुलर cartilage है, यानी कि लॉन्ग बोन का आर्टिकुलर cartilage वहाँ पे प्रेजेंट होएगा। एपिफाइजियल प्लेट्स में, जो हम एपिफाइसिस के नीचे एपिफाइजियल प्लेट्स होती है वहाँ पे प्रेजेंट होएगा। नेजल cartilage पे, यानी कि हमारे नेजोफेरिंक्स में आपको बात कर देंगे। उसके बाद थायराइड में प्रेजेंट होता है क्रिकॉइड और मोस्ट ऑफ द एरिटेनॉइड, ये दोनों के दोनों जो हैं ये लेनेक्स की टाइप्स आ जाती हैं। और उसके बाद आ जाती है ट्रोकिया और ब्रेंकीज में और कॉस्टल cartilage, यानी कि जो रिब्स के बीच में जो cartilage है वहाँ पे प्रेजेंट होएगा। और अगर इसकी बात करी जाए तो ये इंटरवर्टिब्रल डिस्क जो हमारे पास वर्टिब्रे होते हैं, वर्टिब्रे एक दूसरे के साथ लिंक होते हैं इस इंटरवर्टिब्रल डिस्क के साथ, तो वहाँ पे ये वाला जो है cartilage प्रेजेंट होता है। इंटरप्यूबिक डिस्क जो प्यूबिक रीजन में जो बोन्स है उसके बीच में ये वाला मटेरियल प्रेजेंट होता है, वहाँ पे cartilage प्रेजेंट होता है वहाँ पे। और उसके बाद आ जाता है टेम्पो मैंडिबुलर जॉइंट्स, जो टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट्स हैं वहाँ पे भी ये प्रेजेंट होएगा। स्टर्नो क्लेविकुलर जॉइंट्स, यानी कि आपकी स्टर्नम और जो क्लेविकल बोन है उन दोनों के बीच में जो जॉइंट है वहाँ पे। और टेम्पो मैंडिबुलर जो था, टेम्प जो आपका स्कल का जब हम करते हैं ना तो उसका टेम्पोरल रीजन और मैंडिबुलर दोनों के बीच में जो जॉइंट है। और इसके बाद आ जाता है इंफीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट, यानी कि रेडियस रेडियल और अल्नर दोनों के बीच में जो जॉइंट है वहाँ पे भी प्रेजेंट होएगा। और फिर से वही बात कर दी गई, ये दोनों जॉइंट्स जो हमने ऊपर बात करी वही है।
उसके बाद अगर इलास्टिक cartilage की बात करी जाए, पिना में आपके प्रेजेंट होएगा, एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस उसमें प्रेजेंट होएगा, यूस्टेशियन कैनाल्स में प्रेजेंट होएगा, एपिग्लॉटिस में प्रेजेंट होएगा, वोकल प्रोसेसेस जो एरिटेनॉइड cartilage के वहाँ पे प्रेजेंट होएगा, कॉर्निकुलेट एंड क्यूनिफॉर्म cartilage इन दोनों में ये प्रेजेंट होएगा। मतलब ओवरऑल यहाँ के प्रेजेंट इलास्टिक वाले में होगी। उसके बाद इनका कलर ब्लूइश वाइट होता है, यहाँ पे ग्लिसनिंग वाइट आ जाता है और यहाँ पे येलो। अगर हम हाइलिन cartilage की बात करें, ये ट्रांसलूसेंट है, मतलब इसके आर पार हम बहुत ही कम देख सकते हैं, यहाँ पे तो देखा ही नहीं जा सकता, इतना थिक होता है। उसके बाद आ जाता है फाइबर्स कैसे है, यहाँ पे बहुत ही थिन फाइबर्स हैं और इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जैसा मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम होता है, ठीक है। और इसमें बहुत ही जो ज़्यादा आपको वाइट फाइबर्स मिलेंगे, यहाँ पे येलो फाइबर्स आपको मिलेंगे। यहाँ पे फ्लेक्सिबल जो हाइलिन cartilage होता है वो फ्लेक्सिबल होता है, ये इसके कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गेस्ट है और यह भी बहुत फ्लेक्सिबल है। उसके बाद इसमें पेरिकॉन्ड्रियम जो है प्रेजेंट है, इसमें पेरिकॉन्ड्रियम जो फाइब्रो cartilage है वहाँ पे पेरिकॉन्ड्रियम एब्सेंट है और इलास्टिक cartilage इसमें पेरिकॉन्ड्रियम क्या है, प्रेजेंट है। अब हमारे माइंड में एक क्वेश्चन भी आएगा कि हमने यहाँ पे स्टार्टिंग पे बात करी थी कि पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होएगा, यहाँ पे आर्टिकुलर, हम मैंने ये बात करी, ये दिमाग में रखना है, आर्टिकुलर cartilage जहाँ पे आर्टिकुलेशन होएगी उस जगह पे जो cartilage प्रेजेंट है उसमें कोई भी जो है पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होएगा उसमें, ठीक है। बट ये वैसे प्रेजेंट है, बट अगर ये आर्टिकुलेशन रीजन पे प्रेजेंट है तो फिर पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होएगा। उसके बाद यहाँ पे सेल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, यहाँ पे मिनिमम होते हैं और यहाँ पे बीच वाले रीजन में आ जाते हैं। तो ये तीनों की स्ट्रक्चर्स आ जाती हैं। ये हमारे पास सबसे पहले आ जाती है हाइलिन cartilage की, देन फाइब्रो cartilage की और देन आ जाती है लास्ट पे इलास्टिक cartilage की। तो यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है cartilage का वो ख़त्म हो जाता है। Thank you.